क्रिकेट की दुनिया में रोहित शर्मा का नाम तो आपने सुना ही होगा। इनके आक्रामक बल्लेबाजी की तो दुनिया दीवानी है। इसी बल्लेबाजी के अंदाज के चलते इनको हिटमैन भी कहा जाता है। आज हम आप सभी को इनके जीवन से जुड़ी कुछ जानकारी देंगे। आप सभी इस वीडियो में अंत तक बने रहे। 30 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी को रोहित शर्मा का जन्म बंसोड़, नागपुर, महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता गुरुनाथ शर्मा एक ट्रांसपोर्ट फर्म के स्टोर हाउस में केयरटेकर का काम करते थे। इनकी मां पूर्णिमा शर्मा हैं, जो कि एक हाउसवाइफ हैं। रोहित 11 साल की उम्र में बोरीवली में स्थित एक क्रिकेट क्लब में ऑफ स्पिन गेंदबाज के रूप में शामिल हुए, न कि बल्लेबाज के रूप में, क्योंकि उस क्लब में पहले से ही बहुत से बल्लेबाज थे। रोहित शर्मा की पत्नी रितिका सचदेव क्रिकेटर युवराज सिंह की राखी बहन भी हैं। रितिका पहले एक स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजर थीं। रोहित शर्मा से इनकी पहली मुलाकात एक एड शूट के दौरान हुई थी। स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजर होने की वजह से रोहित और रितिका की मुलाकात अक्सर होती रहती थी। इसी वजह से दोनों के बीच धीरे धीरे दोस्ती हुई और फिर यही दोस्ती एक दिन प्यार में बदल गई। उसके बाद रोहित ने रितिका को शादी के लिए प्रपोज किया और रितिका ने हाँ कर दिया और फिर 3 जून 2015 को इन दोनों ने सगाई की थी। सगाई के कुछ समय बाद 13 दिसंबर 2015 को रोहित और रितिका शादी के अटूट बंधन में बंध गए। मुंबई के ताज होटल में हुई इस शादी में कई बड़े सितारे पहुंचे थे। 2005 के देवधर ट्रॉफी में वेस्ट जोन टीम से शामिल होकर घरेलू क्रिकेट में अपना डेब्यू किया, जहां इन्होंने नाबाद 31 रनों की पारी खेली थी। 2006 में इन्होंने न्यूजीलैंड ए के खिलाफ भारत ए के लिए पदार्पण किया, जहां इन्होंने सत्तावन और 22 रन की पारी खेली थी। 2006 और 2007 में मुंबई के तरफ से रणजी ट्रॉफी खेलना शुरू किया और मुंबई इन्हीं के बदौलत रणजी ट्रॉफी जीती। इन्होंने फाइनल में सत्तावन रनों की शानदार पारी खेली थी। रोहित शर्मा ने 2009 में रणजी ट्रॉफी में तीसरा शतक लगाया था। उसके बाद इन्होंने भारतीय टीम में अपनी जगह पक्की कर ली थी। 2008 में रोहित ने डेक्कन चार्जर्स से अपने आईपीएल करियर की शुरुआत की थी। 2011 में रोहित को मुंबई इंडियंस ने 9 करोड़ 20 लाख में खरीदा था। मुंबई इंडियंस से जुड़ने के बाद रोहित ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। 2013 में रोहित को मुंबई इंडियंस का कप्तान बना दिया गया। रोहित शर्मा आईपीएल इतिहास के अब तक के सबसे सफल कप्तान हैं। इनके कप्तानी में मुंबई इंडियंस ने पांच बार आईपीएल ट्रॉफी जीती है। आईपीएल के इतिहास में विराट कोहली और शिखर धवन के बाद रोहित शर्मा तीसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। रोहित शर्मा ने 2007 में आयरलैंड के खिलाफ अपना इंटरनेशनल वनडे डेब्यू किया, जहां इन्हें बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला था। रोहित शर्मा ने 2010 में जिम्बाब्वे के खिलाफ खेलते हुए अपना पहला वनडे शतक 114 रन बनाया था। रोहित शर्मा एकमात्र ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने एक वनडे विश्व कप टूर्नामेंट में पांच शतक और दो अर्धशतक बनाए हैं। रोहित शर्मा ने 2013 में वेस्टइंडीज के खिलाफ टेस्ट डेब्यू किया, जिसमें 177 रनों की शानदार पारी खेली थी, जो शिखर धवन के बाद एक भारतीय बल्लेबाज द्वारा टेस्ट डेब्यू पर दूसरा सर्वोच्च स्कोर है। रोहित शर्मा ने 2007 में इंग्लैंड के खिलाफ 2020 में अपना डेब्यू किया, हालांकि इन्हें इस मैच में बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला था। रोहित शर्मा एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जो इंटरनेशनल 2020 में चार।
शतक लगा चुके हैं। इंटरनेशनल 2020 मैच में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं। रोहित को साल 2015 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था। रोहित को साल 2019 ICC ODI player of the year award से सम्मानित किया गया था। फिर उसके बाद साल 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया था। फिर रोहित को साल 2020 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया था। फिर साल 2021 में उन्हें ICC ODI team of the year award से सम्मानित किया गया था। और अगर बात करें रोहित के कार कलेक्शन की तो उनके पास यूरस कार जिसकी कीमत तीन करोड़ पंद्रह लाख रुपए है, BMW M5 car जिसकी कीमत एक करोड़ पचपन लाख रुपए है, मर्सिडीज कार जिसकी कीमत एक करोड़ रुपए है, BMW X3 car जिसकी कीमत छप्पन लाख रुपए है, फॉर्च्यूनर कार जिसकी कीमत चालीस लाख रुपए है। रिपोर्ट की माने तो रोहित शर्मा 214 करोड़ संपत्ति के मालिक हैं। इनको बीसीसीआई से 12 करोड़ रुपए सालाना मिलता है, बाकी वह आईपीएल और विज्ञापन से कमाई करते हैं। दोस्तों, ये रही रोहित शर्मा के जीवन से जुड़ी कुछ बातें।